कक्षा छठवीं, हिंदी की पाठ्य पुस्तक वसंत भाग एक, Vah Chidiya Jo, कवि केदारनाथ अग्रवाल। Jharokha चैनल के नन्हा स्कूल कार्यक्रम में हम आप सभी का स्वागत करते हैं। हमें यह बताते हुए खुशी हो रही है कि हमने नन्हा स्कूल कार्यक्रम छोटे बच्चों की कक्षाओं के लिए हिंदी भाषा के पाठों पर बनाया है। नर्सरी, प्राइमरी और मिडिल स्कूल की कक्षाओं यानी कक्षा एक से लेकर कक्षा आठ तक के बच्चों के लिए इसे तैयार किया गया है। कक्षा छह के लिए सीबीएसई के पाठ्यक्रम में शामिल पुस्तक वसंत भाग एक का पहला पाठ इस बार लिया जा रहा है। पाठ का शीर्षक है Vah Chidiya Jo. इस कविता के कवि हैं कवि केदारनाथ अग्रवाल। तो आइए चलिए सबसे पहले कविता का पाठ करते हैं।
वह चिड़िया जो चोंच मारकर दूध भरे जुंडी के दाने रुचि से रस से खा लेती है, वह छोटी संतोषी चिड़िया नीले पंखों वाली मैं हूँ। मुझे अन्न से बहुत प्यार है। वह चिड़िया जो कंठ खोलकर बूढ़े वन बाबा की खातिर रस उंडेल कर गा लेती है, वह छोटी मुँह बोली चिड़िया नीले पंखों वाली मैं हूँ। मुझे विजन से बहुत प्यार है। वह चिड़िया जो चोंच मारकर चढ़ी नदी का दिल टटोल कर जल का मोती ले जाती है, वह छोटी गर्बीली चिड़िया नीले पंखों वाली मैं हूँ। मुझे नदी से बहुत प्यार है। कविता का पाठ कर लेने के बाद आइए अब हम इस कविता के कठिन शब्दों के सरल अर्थों को जान लेते हैं। जुंडी के दाने यानी जौ और बाजरा के दाने, संतोषी यानी संतुष्ट रहने वाली, अन्न यानी अनाज, कंठ यानी गला, बूढ़े वन बाबा यानी पुराना जंगल, रस उंडेल कर यानी मधुर आवाज में, विजन यानी निर्जन स्थान, टटोलना यानी छूना, गर्बीली यानी स्वाभिमानी।
तो ये थे इस कविता के शब्दार्थ। हम कविता का सार या सारांश भी जान लेते हैं। उत्तर कविता का सार। इस कविता का सार यह है कि संसार के सभी प्राणी एक समान ही होते हैं। नीली चिड़िया ज्वार के दाने मजे से खाती है, उसे वे प्रिय है। कवि कहते हैं कि मुझे भी अन्न प्रिय है। इसी तरह चिड़िया अपनी मीठी आवाज में जंगल के लिए गाना गाती है, उसे जंगल से प्रेम होता है। कवि कहते हैं कि मुझे भी जंगल प्रिय है। चिड़िया नदी के जल को पीती है। कवि कहते हैं कि मुझे भी नदी प्रिय है। अर्थात दोनों में समानता है। तो यह था कविता का सार। हम कविता पर आधारित प्रश्नों के उत्तर करेंगे। प्रश्न पहला, कविता पढ़कर तुम्हारे मन में चिड़िया का जो चित्र उभरता है उस चित्र को कागज पर बनाओ। उत्तर, कविता पढ़कर हमारे मन में चिड़िया का जो चित्र उभरता है वह इस प्रकार है। पहला चित्र, एक चिड़िया ज्वार बाजरे के खेत में पौधों पर बैठी है। दानों में अभी दूध ही आया है। चिड़िया उन दूध भरे दानों को अत्यंत रुचिपूर्वक और परम आनंद के साथ खा रही है।
उस चिड़िया के भाव संतोष के भाव है। दूसरा चित्र, चिड़िया अपना गला उदारतापूर्वक खोलकर पुराने जंगल के लिए मीठा गीत गा रही है। तीसरा चित्र, चिड़िया नदी में आई बाढ़ के जल को स्पर्श करती है और नदी से अपने लिए भोजन निकाल कर उड़ जाती है। वह एक कर्मठ चिड़िया है। पर से अपने आप पर अभिमान है। मैं कागज़ पर ऐसे तीन चित्र बना सकता हूँ। प्रश्न दूसरा, तुम्हें कविता का कोई और शीर्षक देना हो तो क्या शीर्षक देना चाहोगे? उपयुक्त शीर्षक सोचकर लिखो। उत्तर, हम यह शीर्षक देना चाहेंगे। पहला शीर्षक, संतोषी चिड़िया। दूसरा शीर्षक, गाने वाली चिड़िया। तीसरा शीर्षक, स्वाभिमानी चिड़िया। प्रश्न तीसरा, कविता के आधार पर बताओ कि चिड़िया को किन किन चीज़ों से प्यार है। उत्तर, इस कविता के आधार पर चिड़िया को जिन जिन चीज़ों से प्यार है, वे इस प्रकार हैं। पहला, दूध भरे अनाज के दानों से। दूसरा, गाने से। तीसरा, नदी से। प्रश्न फोर, आशय स्पष्ट करो। रस उंडेल कर गा लेती है। इस पंक्ति का भाव है कि चिड़िया आनंदपूर्वक मीठी वाणी में कुहुक लेती है। चढ़ी नदी का दिल टटोलकर चलका मोती ले जाती है। इस पंक्ति का भाव है कि चिड़िया जब नदी में बाढ़ आती है, तब भी उसका जल पीने से नहीं डरती। अब हम अनुमान और कल्पना वाले भाग के प्रश्नों के उत्तर करेंगे। प्रश्न पहला, कवि ने नीली चिड़िया का नाम नहीं बताया है। वह कौन सी चिड़िया रही होगी? प्रश्न उत्तर जानने के लिए पक्षी विज्ञानी सालिम अली की पुस्तक भारतीय पक्षी देखो। इनमें ऐसे पक्षी भी शामिल हैं जो जाड़े में एशिया के उत्तरी भाग और अन्य ठंडे देशों से भारत आते हैं। उनकी पुस्तक को देखकर तुम अनुमान लगा सकते हो कि इस कविता में वर्णित नीली चिड़िया शायद इनमें से कोई एक रही होगी। नीलकंठ, छोटा किलकिला, कबूतर, बड़ा पतरिंगा। उत्तर, इस कविता में वर्णित वह नीली चिड़िया नीलकंठ हो सकती है, क्योंकि वह नीले रंग वाली, छोटे आकार वाली तथा मीठी आवाज़ वाली होती है। प्रश्न टू, नीचे कुछ पक्षियों के नाम दिए गए हैं। उनमें यदि कोई पक्षी एक से अधिक रंग का है तो लिखो कि उसके किस हिस्से का रंग कैसा है। जैसे तोते की चोंच लाल है, शरीर हरा है। पहला मैना, दूसरा कौआ, तीसरा बत्तख, चौथा कबूतर। उत्तर, पहला मैना। मैना के पंख भूरे और सफ़ेद रंग के होते हैं। उनकी टांगें हल्के लाल रंग की होती हैं।
दूसरा, कौ। कौए का पूरा शरीर काले रंग का होता है। तीसरा, बत्तख। बत्तख का शरीर तो सफ़ेद रंग का होता है, पर उसके पैर हल्के गुलाबी रंग के होते हैं। चौथा, कबूतर। कबूतर का रंग स्लेटी और सफ़ेद भी होता है। गर्दन कुछ कुछ नीले रंग की होती है। इसकी टांगे लाल होती हैं। प्रश्न तीसरा, कविता का हर बंद Vah Chidiya Jo से शुरू होता है और मुझे बहुत प्यार है पर खत्म होता है। तुम भी इन पंक्तियों का प्रयोग करते हुए अपनी कल्पना से कविता में कुछ नए बंद जोड़ो। उत्तर, Vah Chidiya Jo सुबह सवेरे आँगन में आ जाती है, सतर्क भाव से देख इधर उधर दाने खाती है। वह सतर्क चिड़िया मैं हूँ, मुझे आँगन से बहुत प्यार है। प्रश्न चौथा, तुम भी ऐसी कल्पना कर सकते हो कि वह फूल का पौधा जो पीली पंखुड़ियों वाला महक रहा है मैं हूँ, उसकी विशेषताएँ मुझमें हैं। फूल के बदले वह कोई दूसरी चीज भी हो सकती है जिसकी विशेषताओं को गिनाते हुए तुम उसी चीज से अपनी समानता बता सकते हो। ऐसी कल्पना के आधार पर कुछ पंक्तियाँ लिखो। वह फूल का पौधा जो पीली पंखुड़ियों वाला महक रहा है, अपनी गंध से सबको महका रहा है। वह दानी पौधा मैं हूँ, मुझे दान से बहुत प्यार है। और अब हम भाषा की बात वाले खंड के प्रश्नों के उत्तर करेंगे। प्रश्न पहला, पंखों वाली चिड़िया। नीले पंखों वाली चिड़िया, ऊपर वाली दराज, सबसे ऊपर वाली दराज। यहाँ रेखांकित शब्द विशेषण का काम कर रहे हैं। ये शब्द चिड़िया और दराज संज्ञाओं की विशेषताएँ बता रहे हैं। अतः रेखांकित शब्द विशेषण है और चिड़िया दराज विशेष्य है। यहाँ वाला और वाली को जोड़कर बनने वाले कुछ और विशेषण दिए गए हैं। ऊपर दिए गए उदाहरणों की तरह इनके आगे एक एक विशेषण और जोड़ो। पहला, मोरों वाला बाग। उत्तर, मोरों वाला बाग, सुंदर मोरों वाला बाग। दूसरा, पेड़ों वाला घर। उत्तर, पेड़ों वाला घर, बड़े पेड़ों वाला घर। तीसरा, फूलों वाली क्यारी। उत्तर, फूलों वाली क्यारी, लाल फूलों वाली क्यारी। चौथा, स्कूल वाला रास्ता। उत्तर, स्कूल वाला रास्ता, हमारे स्कूल वाला रास्ता। पांचवा, हंसने वाला बच्चा। उत्तर, हंसने वाला बच्चा, खूब हंसने वाला बच्चा। छठवां, मूछों वाला आदमी। उत्तर, मूछों वाला आदमी, पतली मूछों वाला आदमी। प्रश्न टू, वह चिड़िया जुंडी के दाने रुचि से खा लेती है। वह चिड़िया रस उंडेल कर गा लेती है। कविता की इन पंक्तियों में मोटे छापे वाले शब्दों को ध्यान से पढ़ो। पहले वाक्य में रुचि से खाने के ढंग की और दूसरे वाक्य में रस उंडेल कर गाने के ढंग की विशेषता बता रहे हैं। अतः ये दोनों क्रिया विशेषण हैं। नीचे दिए वाक्यों में कार्य के ढंग या रीति से संबंधित क्रिया विशेषण शब्द छांटो। पहला, सोनाली जल्दी जल्दी मुँह में लड्डू ठूसने लगी। उत्तर, जल्दी जल्दी। दूसरा, गेंद लुढ़कती हुई झाड़ियों में चली गई। उत्तर, लुढ़कती हुई। तीसरा, भूकंप के बाद जनजीवन धीरे धीरे सामान्य होने लगा। उत्तर धीरे धीरे। चौथा, कोई सफेद सी चीज धप से आँगन में गिरी। उत्तर से। पांचवा, टॉमी फुर्ती से चोर पर झपटा। उत्तर, फुर्ती से। छठवां, तेजिंदर सहम कर कोने में बैठ गया। उत्तर, सहम कर। सातवां, आज अचानक ठंड बढ़ गई है। उत्तर, अचानक। अब हम अन्य पाठ्येतर प्रश्नों को हल करेंगे। बहुविकल्पी प्रश्नोत्तर। पहला, चिड़िया आनंदपूर्वक क्या खाती है? दूध भरे गेहूँ के दाने, दूध भरे मक्का के दाने, रग भरे ज्वार के दाने, दूध भरे मटर के दाने। सही उत्तर है दूध भरे ज्वार के दाने। दूसरा, चिड़िया के पंख के रंग कैसे हैं? लाल, नीले, पीले, काले। है ही ह नीले। तीसरा, चिड़िया को पसंद है सब्जी, फूल, अनाज के दाने। सही उत्तर है अनाज के दाने। चौथा, चिड़िया किसके लिए गाती है? के लिए, जंगल के लिए, पहाड़ के लिए, चंद्रमा के लिए। सही उत्तर है ख जंगल के लिए। अब हम करेंगे अतिलघु उत्तरीय प्रश्न। प्रश्न पहला, चिड़िया के पंख किस रंग के हैं? उत्तर, चिड़िया के पंख नीले रंग के हैं। प्रश्न दूसरा, चिड़िया कहाँ से मोती ले जाती है? चिड़िया बाढ़ वाली नदी से जल की बूंद रूपी मोती ले जाती है। प्रश्न तीसरा, चिड़िया किसके दाने खाती है? उत्तर, चिड़िया जुंडी के दाने खाती है। प्रश्न चौथा, अनाज के दानों में क्या भरा हुआ है? उत्तर, अनाज के दानों में दूध भरा हुआ है। प्रश्न पांचवा, चिड़िया का स्वभाव कैसा है? उत्तर, चिड़िया का स्वभाव संतोषी है। अब हम लघु उत्तरीय प्रश्न करेंगे। प्रश्न पहला, कविता के आधार पर चिड़िया के स्वभाव का वर्णन कीजिए।
इस कविता में नीले पंखों वाली एक चिड़िया का वर्णन है। वह संतोषी है, वह दूध भरे दाने खाती है, वह मीठी वाणी में गाती है। उसे अपने पर आत्मनिर्भरता का अभिमान है। प्रश्न दूसरा, चिड़िया किससे प्यार करती है और क्यों? चिड़िया को खतों में लगे अन्न से प्यार है। वे कोमल दाने उसे अच्छे लगते हैं। उसे जंगल से प्यार है, क्योंकि वही उसका निवास स्थान है। उसे नदी से प्यार है। उसका जल पीकर वह अपनी प्यास बुझाती है। प्रश्न तीसरा, चिड़िया अपना जीवन कैसे व्यतीत करती है? उत्तर, चिड़िया अपना जीवन संतोष के साथ व्यतीत करती है। जिन चीजों पर उसका जीवन निर्भर है, वह उन चीजों से प्रेम करती है। वह मीठी वाणी में गाती है। प्रश्न चौथा, चिड़िया के माध्यम से कवि हमें क्या संदेश देना चाहते हैं? चिड़िया के माध्यम से कवि हमें यह संदेश देना चाहते हैं कि सभी प्राण समान हैं, उनसे भेदभाव नहीं करना चाहिए। अब हम परीक्षा में पूछे जाने वाले तरीके के प्रश्न करेंगे। परीक्षा में कविता की कुछ पंक्तियां दी जाती हैं और उन पर आधारित प्रश्न किए जाते हैं। प्रश्न पहला, निम्नलिखित पद्यांश को पढ़कर उचित विकल्प चुनकर उत्तर दीजिए। Vah Chidiya Jo चोंच मारकर दूध भरे जुंडी के दाने रुचि से रस से खा लेती है। वह छोटी संतोषी चिड़िया नीले पंखों वाली मैं हूं। मुझे अन्न से बहुत प्यार है। चिड़िया जुंडी के दाने किस भाव से खाती है? दुखी भाव से। सही उत्तर है क। कवि चिड़िया चोंच मार कर क्या करती है? गुस्सा करती है, लड़ती है, क क दाने खाती है, दाने गिराती है। सही उत्तर है दाने खाती है। Vah Chidiya Jo कंठ खोलकर बूढ़े वन बाबा की खातिर रस उंडेल कर गा लेती है। वह छोटी मुंह बोली चिड़िया नीले पंखों वाली मैं हूं। मुझे विजन से बहुत प्यार है। चिड़िया किसके लिए गाती है? रस के लिए, कंठ के लिए, नीले पंखों के लिए, बूढ़े वन बाबा के लिए। सही उत्तर है घ, बूढ़े वन बाबा के लिए।
Vah Chidiya Jo चोच मारकर चढ़ी नदी का दिल टटोलकर जल का मोती ले जाती है। वह छोटी गर्बीली चिड़िया नीले पंखों वाली मैं हूँ। मुझे नदी से बहुत प्यार है। चिड़िया नदी का दिल टटोल कर क्या करती है? मछली ले जाती है, सीपी ले जाती है, शंख ले जाती है, जल की बूंद ले जाती है। सही उत्तर है घ, जल की बूंद ले जाती है। तो यह था Jharokha चैनल के नन्हा स्कूल कार्यक्रम में कक्षा छह के लिए सीबीएसई के पाठ्यक्रम में शामिल पुस्तक वसंत भागे का पहला पाठ। Vah Chidiya Jo कवि केदारनाथ अग्रवाल के इस गीत के हमने शब्दार्थ, भावार्थ और प्रश्नोत्तर किए। कृपया इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।